Good morning students. My name is Kavita from Sunita Global School and I will teach you Hindi in class first. तो बच्चों, पिछली क्लास में हमने आपकी जो हिंदी की किताब है उसमें से पाठ तेरह अंग की मात्रा को पढ़ना शुरू किया था। पिछली कक्षा में मैंने आपको बताया था कि अंग की मात्रा को किस तरह से पहचाना जाता है, अंग की मात्रा को किस तरह से उच्चारण उसका किया जाता है, यानी किस तरह से उसको बोला जाता है। किसी शब्द पर अंग की मात्रा अगर लगी है तो उसे किस तरह से पढ़ा जाता है। तो पिछली कक्षा में हमने क्या क्या पढ़ा था एक बार फिर से हम दोहरा लेते हैं और आज की कक्षा में हम क्या क्या पढ़ेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो पिछली कक्षा में हमने अंग की मात्रा को पढ़ना शुरू कर दिया है। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था, यहाँ पर लिखा हुआ है अंगूर अंगूर। यहाँ पर आपको अंगूर का जो चित्र है, स्टिकर, वो चिपकाना है और वो आपको कहाँ मिलेगा, सबसे किताब के सबसे पीछे की ओर। फिर अगला शब्द था हंस हंस, घंटी घंटी, बंदर बंदर, पतंग पतंग, अंक अंक, रंग रंग, पंख पंख, संग संग, अंत अंत, पंजा पंजा, झंडा झंडा, चंदा चंदा। तो अभी तक मैंने यहाँ तक शब्द पढ़े। अब जब मैं ये शब्द पढ़ रही थी तो आपने देखा, आपने सुना होगा कि जब मैं अंग की मात्रा को पढ़ रही हूँ तो मेरे मुंह के साथ साथ मेरी नाक से भी आवाज आती है, यानी कि जो अंग की मात्रा के शब्द होते हैं उसे बोलने के लिए हम अपने मुंह के साथ साथ अपनी नाक का भी इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगला शब्द है ठंडा ठंडा। अब आप भी मेरे साथ साथ बोलते जाओगे तो आप खुद को, आपको खुद को पता चल जाएगा कि जब हम अंग की मात्रा को बोलते हैं तो उसमें हम अपने मुंह का इस्तेमाल तो करते ही हैं, साथ साथ में हम अपनी नाक का भी इस्तेमाल करते हैं। फिर देखिए बच्चों, कंघा कंघा, खम भा खंबा, गंदा गंदा, मन जन मंजन, मंगल मंगल, कंचन कंचन, जंगल जंगल, कंगन कंगन, संतरा संतरा। तो इस तरह से अब हमने वापस ये शब्द पढ़ लिए जो हमने पिछली कक्षा में भी पढ़े थे। फिर हमने अंग की मात्रा से बने कुछ वाक्य पढ़े थे, जैसे कि संजय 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 सुबह आठ बजे उठा, मंजन करके ठंडे पानी से नहाया, कंघे से बाल ठीक किए, कंचन के संग मंदिर गया, शंख बजाकर पूजा की, घंटा बजाया, फिर से, फिर वे बाहर आए। कंचन ने रंग बिरंगे सुंदर कंगन खरीदे। ये वाक्य हमने पढ़ लिए थे। फिर फिर हमने क्या पढ़ा था बच्चों? सही स्थान पर अंग लगाओ, यानी कि सही स्थान पर बिंदी लगाओ। तो हमने क्या क्या किया था? जैसे एक बार फिर से, घंटा घर तो घ के ऊपर हमने अंग की मात्रा लगाई। पतंग तो त के ऊपर हमने अंग की मात्रा लगाई थी। अंगूर तो ग, अ के ऊपर हमने अंग की मात्रा लगाई थी। फिर बंदर बंदर, ब के ऊपर हमने बिंदी लगाई थी। फिर अगला शब्द है गेंद तो हम अंग की मात्रा कहाँ पर लगाएँगे बच्चों? गे, यानी गे के पास में हम क्या लगाएँगे? अंग की मात्रा तो क्या बन जाएगा? गेंद। क्या बन जाएगा बच्चों? गेंद। फिर है घटा तो हम अंग की मात्रा लगाएँगे घ पर तो क्या बन जाएगा? घंटा। उसी तरह ठ के ऊपर लगाएँगे अंग की मात्रा तो क्या बन जाएगा? ठंडे ठंडे। फिर अगला है क घे तो कहाँ पर लगाएँगे अंग की मात्रा? क के ऊपर तो क्या बन जाएगा? कंग घे। फिर है स तरा तो कहाँ पर लगाएँगे बच्चों अंग की मात्रा? स पर तो क्या बन जाएगा? संतरा संतरा। फिर है ठडा तो कहा ठ पर हम अंग की मात्रा लगाएँगे तो क्या बन जाएगा? ठंडा ठंडा। तो ये वाला जो काम था हमने अपनी पिछली क्लास में किया था, पिछली क्लास में पढ़ा था, और ये अभी तक का जो काम है आपको अपनी किसमें करना था? अपनी बुक में ही करना था। काम बस यही था आपका, ठीक है। ये जो ये वाला क्वेश्चन था आपको सही जगह पर अंग की मात्रा लगानी थी। अब कॉपी का हम आज की क्लास में मैं आपको कॉपी का क्या वर्क है वो आज मैं आपको समझाने वाली हूँ। तो अभी तक तो हमने ये वाला पेज पढ़ा है, हमने सबसे पहले अंग की मात्रा को समझा है, अंग की मात्रा के कुछ शब्द पढ़े हैं, उसके कुछ वाक्य पढ़े हैं, और ये वाला जो प्रश्न है कि सही स्थान पर अंग की मात्रा लगाओ ये किया है। ये वाला काम आपको अपनी किताब में ही करना है। अब देखिए बच्चों, आपको कॉपी में किस तरह से काम करना है वो मैं आपको समझाऊँगी। तो सबसे पहले देखो बच्चों, आप क्या करोगे, कक्षा कार्य लिखकर लिखोगे अंग की मात्रा। यहाँ पर साथ में आप लिख देना पाठ तेरह, ठीक है। मैंने यहाँ पर मैंने नहीं लिखा है, जैसे ये पाठ हमारा कौन सा है, तेरह, अंग की मात्रा।
कक्षा कार्य लिखने के बाद लिख देना पाठ तेरह अंग की मात्रा। तो अंग की मात्रा को अब हम हर एक वर्ण पर लगाकर देखेंगे कि हर एक वर्ण पर जब अंग की मात्रा लगती है तो उसे किस तरह से पढ़ा जाता है। तो सबसे पहले देखो बेटा बच्चों, क वर्ग क वर्ग की लाइन, क, ख, ग, घ, ठीक है? तो क पर जब अंग की मात्रा लगती है तो उसे हम पढ़ते हैं कंग। आप भी साथ साथ बोलते जाइए, क्या पढ़ेंगे उसे? कंग। ख पर जब अंग की मात्रा लगती है तो उसे पढ़ते हैं खंग। घ पर जब अ की मात्रा जुड़ती है तो क्या बोलेंगे उसे? गंग। और जब घ पर, यानी घ से घड़ी, यह है घ से घमला, जबकि यह है घ से घड़ी। तो घ से घड़ी पर जब अंग की मात्रा जोड़ी जाएगी तो क्या बनेगा? घंग। ठीक है बच्चों, फिर उसके बाद क्या आता है? ड़ खाली, है ना? तो ड़ खाली पर अंग की मात्रा हम नहीं लगाएँगे, क्योंकि उस पर मात्रा लगाने से भी हम उसे अच्छी तरह से नहीं बोल सकते। और ना ही कभी आपको ऐसे कभी शब्द मिलेंगे जिसमें ड पर अंग की मात्रा होती है। अगर मिलते भी हैं तो इतने शब्द नहीं होते और आप उसे बोल भी नहीं पाओगे, इसलिए मैंने यहाँ पर आपकी सुविधा के लिए ड खाली में अंग की मात्रा नहीं लिखी है। फिर च वर्ग च वर्ग में सबसे पहला है च। जब च पर अंग की मात्रा च, फिर है छ छ पर अंग की मात्रा छ, फिर है ज ज पर अंग की मात्रा जुड़ी तो ज, और फिर है झ से झंडा। अब झ से झंडा पर क्या लगी है? अंग की मात्रा, तो इसे कैसे पढ़ेंगे? झ। ठीक है, ये ज है और ये झ है। फिर आता है हमारा ट वर्ग। अब ट वर्ग पर अंग की मात्रा जुड़ेगी तो कैसे पढ़ेंगे? ट। फिर है ठ, ट से टमाटर पर अंक की मात्रा कैसे जुड़ी और कैसे पढ़ेंगे इसे? ट। फिर है हमारा ठ से ठटेरा। अब ठ से ठटेरा पर किसकी मात्रा है? अंग की, तो कैसे पढ़ेंगे? ठ। जैसे हम पढ़ते ठंडा, ठन, तो इसे कैसे पढ़ेंगे बच्चों? ठन। फिर है ड से डमरू, तो ड, कैसे पढ़ेंगे? ड। फिर है ढ से ढक्कन, तो इसे कैसे पढ़ेंगे? ढ। ठीक है, ये है ड और ये है ढ। फिर आता है हमारा त वर्ग। त वर्ग में सबसे पहले है त से तरबूज, तो इसे कैसे पढ़ेंगे? त पर अंग की मात्रा त। फिर है थ से थर्मस, थ पर अंग की मात्रा थ। फिर है द से दरवाजा, तो द पर अंग की मात्रा द। फिर ध पर अंग की मात्रा ध और न पर अंग की मात्रा न। क्या पढ़ेंगे बच्चों? न।
फिर है हमारा प वर्ग, यानी प से पतंग, फ से फल, ब से बकरी, भ से भालू, म से मछली। तो प पर अंग की मात्रा प, फ पर किसकी मात्रा? अंग की मात्रा। फ पर अंग की मात्रा फ। फिर है ब पर अंग की मात्रा ब। फिर है भ पर अंग की मात्रा भ। फिर अगला है म, तो म पर अंग की मात्रा म। कैसे पढ़ेंगे? म। जैसे हम लिखते हैं मंगल, है ना। अब है य वर्ग, तो य देखिए, य पर अंग की मात्रा य, क्या पढ़ेंगे? य। फिर है र पर अंग की मात्रा र, ल पर अ की मात्रा ल और व पर अ की मात्रा वन। क्या पढ़ेंगे? वन। फिर है श, श से सलजम, श से षटकोण, स से सपेरा, ह से हल। तो देखिए बच्चों, तो स पर क्या है? अंग की मात्रा, तो क्या पढ़ेंगे? शं। फिर है स से षटकोण पर अंग की मात्रा, तो क्या पढ़ेंगे? सं। और फिर है स से सपेरा, यानी स पर अंग की मात्रा संग। ठीक है, तो ये तीनों ही ध्वनि हमें थोड़ी एक से सुनाई देती है, जैसे शं, शं और संग। तो इस तरह से आपको जो है अंग की मात्रा बोलने में क्या करनी पड़ेगी? थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। फिर है ह पर अंग की मात्रा हूं, क्या पढ़ेंगे बच्चों? हूं। तो अंग की मात्रा जो है आप समझ गए हो कि इसको मुंह से मुंह को मुंह से बोलने के साथ साथ इसमें हमें नाक का भी इस्तेमाल करना पड़ता है। तो आपका कक्षा कार्य क्या है बच्चों? सबसे पहले आप क्या करोगे? कक्षा कार्य लिखोगे, अंग की मात्रा लिखोगे, ठीक है, ये हमारा पाठ तेरह चल रहा है। फिर सारे आप वर्ण लिखोगे, जैसे जिस वर्ण पर अंग की मात्रा नहीं लगती वो वर्ण मैंने नहीं लिखा है, ठीक है बच्चों। जैसे मैंने यहाँ पर ड़ खाली नहीं लिखा है, इया नहीं लिखा है और ड़ नहीं लिखा है, ठीक है। और जो बाकी के श, त्र और ज्ञ होते हैं उसमें भी मैंने अंग की मात्रा नहीं लिखी है। जिस तरह से आपको ये पीडीएफ दिख रही है जो मैं आपको सेंड कर दूंगी, जो जिन जिन वर्ण पर मैंने अंग की मात्रा लगाई है उन्हीं उन्हीं वर्ण पर आपको अंग की मात्रा लगानी है। तो ये तो आपका कक्षा कार्य हो गया। अब आपका गृह कार्य क्या है, यानी आपका होमवर्क क्या है वो देख लो। वर्ण पर अंग की मात्रा लगाकर पुनः लिखो, यानी आपको क्या करना है, हर एक वर्ण पर अंग की मात्रा लगानी है और उसको पुनः यानी वापस लिखना है। जैसे क प्लस अंग की मात्रा तो क्या बन गया? कंग।
फिर ख प्लस अंग की मात्रा ख। तो किस तरह से लिखोगे? मैं आपको एक दो वर्ण पर अंग की मात्रा लगाकर दिखा देती हूँ। जैसे क पर अंग की मात्रा कंग, फिर ख ख में अंग की मात्रा जोड़ी तो सबसे पहले लिखोगे ख और उसके ऊपर लगाओगे अंग की मात्रा तो क्या बन गया खंग। फिर है ग प्लस अंग की मात्रा तो क्या बन गया गंग। क्या बन गया गंग। फिर है घ प्लस अंग की मात्रा तो क्या बन गया घन। ठीक है, तो इसी तरह से जो है आपको होमवर्क में कि कोई भी वर्ण पर किस तरह से अंग की मात्रा लगेगी वो आप लिखना। तो देखिए बच्चों, जितने भी वर्ण, जिस जिस वर्ण में हमने अंग की मात्रा लगाई थी वो ही वर्ण मैंने आपको होमवर्क में दिया है। तो इस तरीके से आपको ये होमवर्क करना है। ठीक है, हर एक वर्ण लिखना है, फिर प्लस का चिन्ह लगाएंगे और अंग की मात्रा जोड़कर बराबर में क्या करेंगे, उस वर्ण को लिखकर उस पर अंग की मात्रा लगाएंगे। तो बच्चों, आज की क्लास का आपका कक्षा कार्य क्या हो गया? सबसे पहले तो कक्षा कार्य लिखकर अंग की मात्रा लिखेंगे, सारे वर्णों को आप लिखोगे और उस पर अंग की मात्रा लगाओगे और साथ में इसको बोलने की भी कोशिश करोगे। ये आपका कक्षा कार्य है। अब गृह कार्य क्या है? गृह कार्य ये है कि आपको हर वर्ण पर अंग की मात्रा लगाकर पुनः लिखनी है, जैसे मैंने आपको बताया है ना वैसे ही। तो ये जो पीडीएफ है मैं आपको सेंड कर दूंगी, उसको देखकर आप अपनी कॉपी में इसको लिखना और क्या करना, हर वर्ण पर अंग की मात्रा लिख देना। तो आज की कक्षा में हमने क्या क्या किया है, कक्षा कार्य में सबसे पहले हमने हर एक वर्ण पर अंग की मात्रा को बोलना सीखा और गृह कार्य मैंने आपको दे दिया है कि हर वर्ण पर आपको अंग की मात्रा जोड़कर लिखनी है। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों कि आपको अंग की मात्रा जो मैं समझा रही हूँ वो समझ अभी आ रही होगी। अगली कक्षा में हम क्या करेंगे, अंग की मात्रा के शब्दों को लिखेंगे। कैसे अंग की मात्रा को किसी वर्ण के साथ जोड़कर किस तरह से शब्द बनाया जाता है वो मैं आपको सिखाऊंगी। तो अब क्या करना है, आपको अंग की मात्रा को घर पर बोलना सीखना है। ठीक है, तो अभी तक ये वाला पेज हमने किया है और ये वाले प्रश्न अभी हम अपनी अगली क्लास में करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको जो अंक की मात्रा मैं समझा रही हूँ वो आप अच्छे से समझ गए होंगे। और जो कॉपी का वर्क आपको मैं भेजूंगी वो आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में करना है। किस तरह से करना है, जैसा कि आपको पीडीएफ मिलती है वैसा का वैसा ही आपको अपनी कॉपी में उतारना है। तो इसमें तो कुछ आपको करना नहीं है, एकदम वैसा ही उतारना है। और ये वाला जो काम है इसमें आपको क्या करना है, ये तो मैंने लिख कर दिया है, बाकी का जो है आपको वर्ण पर अंक की मात्रा लगानी है, जैसे कि अभी मैंने आपको समझाया था। तो आज की क्लास में इतना ही बच्चों, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।